अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे tandoori roti और kadhai paneer का कॉम्बो। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। ये हमने 300 ग्राम पनीर लिया है, जिसे हमने बड़े-बड़े पीसेस में कट करके रख लिया है। और यहाँ पे हमने तीन बड़े साइज़ की प्याज़ें और एक शिमला मिर्च बड़े साइज़ की और तीन टमाटर बड़े साइज़ के लिए हैं। इन्हें भी हमने इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस में कट करके रख लिया है। इन प्याज़ों को हम खोलकर अभी अलग-अलग कर लेंगे। और ये जो टमाटर है, इसके हमने अंदर का पार्ट जो भी निकला था वो सब ये है, इसकी हम प्यूरी बना लेंगे। पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक पैन गर्म होने के लिए रखा है। इसमें हम एक चम्मच खड़ा धना, सात से आठ काली मिर्चें और तीन लाल खड़ी मिर्चें डालेंगे और इसको हम हल्का सा भून लेंगे और इसे ठंडा करके हम इसका दरदरा सा powder बना के रख लेंगे। यहाँ पे हम इस कढ़ाई में 200 ग्राम Oil ऐड करेंगे और इसमें अब हम दो से तीन पिंच नमक ऐड करेंगे और इसमें अब हम ये पनीर के पीसेस को डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लाइट गोल्डन होने तक हमें इन्हें चलाते हुए फ्राई करना है और हमें इन्हें तेज़ गरम Oil में ही डालना है, ठंडे Oil में नहीं फ्राई करना है इन्हें। तो ये देखिए हमारे पनीर के जो पीसेस हैं वो कितने बढ़िया तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इस Oil में आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और तीन मीडियम साइज़ की प्याज़ें बारीक चॉप की हुई हैं वो ऐड कर देंगे। इन प्याज़ों को हम मीडियम फ्लेम पे लाइट पिंक होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारी प्याज़ें जो हैं अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें हम ये एक चम्मच लहसुन का paste ऐड करेंगे और इसे हम 10 से 15 सेकंड तक अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम तीन बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें और तीन लाल खड़ी मिर्चें ऐड करेंगे और एक चम्मच कुटा हुआ अदरक ऐड करेंगे और इसे हम हल्का सा भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम टमाटर की वो प्यूरी ऐड करेंगे जो हमने टमाटर के अंदर से जो भी बीजे वगैरह निकले थे उसकी जो प्यूरी बना के रखी थी उसको अब हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे हम इसके तेल से अलग होने तक इसको हम पका लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो प्यूरी थी टमाटर की अच्छे से भुना चुकी है और तेल भी अलग हो चुका है इसका। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे।
यहाँ पे हमने एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जो है लाल मिर्ची का पाउडर लिया है, जो सादी मिर्ची आती है। और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको हल्के से भून लेंगे लो फ्लेम पे। अब इसमें हम ये चार से पाँच चम्मच दही ऐड करेंगे। तो दही हमें फ्रेश ही दही का यूज़ करना है, हमें बासी दही का यूज़ ना करें इसमें। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। अब यहाँ पे हम इसमें ये प्याज़ें ऐड करेंगे जिन्हें हमने खोल कर रखी थी अलग अलग करके, और शिमला मिर्ची भी हम साथ में ऐड कर देंगे। और ये जो टमाटर के पीसेस हैं इन्हें हम बाद में ऐड करेंगे। जब हमारे टमाटर और शिमला मिर्च थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तब एक मिनट के लिए हम शिमला मिर्च और ये प्याज को हल्के से भून लेंगे एक मिनट तक चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे। और अब हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक से शिमला मिर्च थोड़ी जल्दी से सॉफ्ट हो जाती है। अब इसे हम ढककर एक मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पे। तो ये देखिए शिमला मिर्च और प्याज जो है हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर को भी हम हल्का सा ही पकाएंगे। इस रेसिपी में सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाया जाता है। अब इसमें हम जो हमने दरदरा सा पाउडर बना के रखा था मसालों को सेक कर खड़े मसालों का, वो पाउडर ऐड कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम 100 से 150 ग्राम के करीब ताज़ी मलाई जो होती है, फ्रेश मलाई हम इसमें ऐड करेंगे। इसे हमने ब्लेंडिंग जार में थोड़ा सा चला लिया था तो काफ़ी स्मूथ हो गई है मलाई। अब इसे हम थोड़ा सा सूखने तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं हमारे मसाले। अब इसमें हम ये पनीर ऐड कर देंगे। अब इसे हम हल्का सा चलाएंगे और इसमें एक चम्मच हम कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी से जो है इसका टेस्ट और बढ़ जाता है, इसलिए आप कसूरी मेथी ज़रूर इसमें डालें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें इसे अब हम ढक कर एक मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पे। तो ये देखिए एक मिनट हो चुका है। अब इसमें हम हरा धना ऐड कर देंगे और गैस को बंद कर देंगे। इसे हम ढक कर रख देंगे और अब हम हमारी तंदूरी रोटियों का आटा तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमने 300 ग्राम गेहूं का आटा लिया है और 300 ग्राम मैदा लिया है। आप चाहें तो पूरा आटा भी ले सकते हैं या फिर पूरा मैदे की भी रोटियां बना सकते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, दो चम्मच शक्कर ऐड करेंगे। आप चाहें तो आप शक्कर का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
एक चम्मच बेकिंग powder ऐड करेंगे और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इसे खाने का सोडा भी बोलते हैं, मीठा सोडा। इसे अब हम दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम 200 ग्राम दही ऐड करेंगे। आप चाहें तो आप पूरे दही से भी इसको आटे को गूंद सकते हैं, लेकिन मैं इसको गूंदने के लिए पानी का यूज़ करूँगी। अब इसको अच्छे से हम मिला लेंगे पहले और फिर हम इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस आटे को एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा आटा तैयार है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे साइड में ढककर। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा आटा भी जो है रोटियां बनाने के लिए तैयार हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा और गूंदेंगे। तो हल्का सा पानी हमने हाथों पे लगा लिया है और अब हम इसको हल्का सा और गूंद लेंगे। अब हम इसका थोड़ा सा बड़े साइज़ का एक पेड़ा बनाएंगे और उसकी एक मोटी सी रोटी बेलेंगे। हल्का सा बेलना है बस हमें इस रोटी को। अब इस पर हम थोड़ी सी सफ़ेद तिल लगाएंगे और उसे हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे और थोड़ी सी कलौंजी हम इस पर लगा देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह काली तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस पर हम थोड़ा सा हरे धनिए की पत्तियां लगा देंगे। अब हम इसे हल्के से थोड़ा हल्के हल्के हाथों से हम इसे बेल लेंगे। रोटी हमारी नीचे चिपकने लगी है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा मैदा लगाएंगे और इसको फिर से हम हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे थोड़ा सा। तवे को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है, तो तवा हमारा बिल्कुल तैयार है रोटी डालने के लिए। अब इस पर हम थोड़ा सा पानी स्प्रे करेंगे। पानी स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि तभी हमारी रोटी जो है वो तवे से अच्छी तरीके से चिपकेगी। तो तवा हमारा अच्छा गर्म था, देखिए हमारी रोटी जो है वो फूलने लगी है। अब हम इसे एक साइड से ही सिक चुकी है, हम इसे दूसरे साइड से सेकेंगे। फ्लेम को हमें लो रखना है और इसे तवे को हमें घुमाते हुए इसको इस तरीके से अच्छे से सेक लेना है। तो ये देखिए हमारी रोटी जो है अच्छे से सिक के तैयार है। अब हम इसे चाकू की मदद से निकालेंगे और इस पर हल्का सा देसी घी लगा देंगे। अगर आपके पास है तो आपके पास बटर है तो आप बटर लगा सकते हैं, और अगर घी और बटर दोनों नहीं है तो आप फिर इस पर Oil लगा लें हल्का सा, उससे रोटी अच्छी लगती है। तो ये देखिए tandoori roti और kadhai paneer का कॉम्बो हमारा तैयार है। एक बार इन दोनों को साथ में बनाकर ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।